बुरी तरह भिड़े ट्रंप और कमला हैरिस, 5 सबसे धांसू पंच, जानिए कौन क्या बोला। 5 नवंबर को होने वाले अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव से पहले दूसरी बार प्रेसिडेंशियल डिबेट हुई। ये डिबेट फिलाडेल्फिया की नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन सेंटर में हो रही थी। इसमें उपराष्ट्रपति और डेमोक्रेटिक पार्टी की उम्मीदवार कमला हैरिस और पूर्व राष्ट्रपति और रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप अपनी बात रखते नजर आए। वीडियो में आपको बताएंगे दोनों की बहस के कुछ खास बिंदु। ट्रंप और कमला के बीच बहस के दौरान अमेरिका में गर्भपात पर बैन का मुद्दा जोर शोर से उठा। डेमोक्रेट कैंडिडेट कमला ने कहा कि अगर ट्रंप राष्ट्रपति बने तो वे पूरे अमेरिका में गर्भपात को बैन करने के नियम पर हस्ताक्षर कर देंगे। ट्रंप ने कमला के इस दावे को झूठ बताया और कहा कि ये लोग गजब के रेडिकल हैं जो 9वें महीने में गर्भपात का समर्थन करते हैं। इस पर कमला हैरिस कहती हैं कि आप महिलाओं को मत सिखाइए कि उन्हें अपने शरीर के साथ क्या करना है। कमला हैरिस ने कहा कि वो अमेरिका की मिडिल क्लास लोगों पर ध्यान केंद्रित करते हुए उनको आगे बढ़ाने की दिशा में नए प्लान लेकर आ रही हैं। वे स्टार्टअप को आगे बढ़ाने के लिए $50,000 पर टैक्स डिडक्शन देंगी। साथ ही उन्होंने ट्रंप पर आरोप लगाया कि वे मिडिल क्लास पर बोझ डाल रहे हैं। इस पर जवाब देते हुए ट्रंप ने भी पलटवार किया और कहा कि कोई सेल टैक्स नहीं है। कमला का यह स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है और यह तथ्य से दूर है। उन्होंने कहा कि उन्होंने बिलियन डॉलर चीन से बचाए, वे टैरिफ नहीं देते थे। ट्रंप ने कहा कि उन्होंने दुनिया की सबसे अच्छी इकोनॉमी बनाई और वे दोबारा ऐसा करेंगे। इस पर कमला ने जवाब देते हुए कहा, इसके साथ ही 5 सवाल दागे। कमला हैरिस ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप ने हमें ग्रेट डिप्रेशन के बाद सबसे अधिक बेरोजगारी के साथ छोड़ा है। ट्रंप ने हमें सबसे खराब पब्लिक हेल्थ के साथ छोड़ा। सिविल वॉर के बाद ट्रंप ने हमें बर्बाद होते लोकतंत्र के मोड़ पर छोड़ा। हमने ट्रंप द्वारा छोड़ी गई गंदगी को साफ किया। इस डिबेट पर केवल अमेरिका के लोगों की नहीं बल्कि दुनिया के तमाम बड़े देशों की नजर है। ये डिबेट फिलाडेल्फिया स्थित नेशनल कॉन्स्टिट्यूशनल सेंटर में हो रही है, जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया। इस डिबेट को एबीसी न्यूज मीडिया होस्ट कर रहा है। इस बहस में डोनाल्ड ट्रंप और कमला हैरिस के बीच इकोनॉमी, इमिग्रेशन, abortion लॉ और फॉरेन पॉलिसी आदि मुद्दों पर जमकर चर्चा की जा रही है। इसके साथ ही इजराइल गाजा युद्ध और रूस यूक्रेन जंग के मुद्दों पर भी जमकर बहस हुई। बहरहाल इस पूरी बहस पर हमारी नजर है। जैसे ही कोई और बड़ी अपडेट मिलेगी आपसे साझा करेंगे। आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।